हरिवंश राय बच्चन ने एक बहुत ही अच्छी बात कही थी कि सफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो, कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे हम 30 नवंबर के Current Affairs पे और आज के वीडियो में टोटल हम 11 मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट हैं उन पर पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। और देखिए इस वीडियो को लास्ट में आपका एक टेस्ट मिल जाएगा, तो इस टेस्ट को जरूर दीजिएगा और इस वीडियो को पूरा रखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस वीडियो के PDF लिंक मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाले सभी वीडियोस को नोटिफिकेशन ऑटोमेटिक मिल जाए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Current Affairs को। देखिए आज के Current Affairs का पहला प्रश्न है कि अस्सीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? तो देखिए ये प्लेस आपका रहा गुजरात का केवड़िया। और अभी हाल ही में इसका यानी कि अस्सीवें अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन का उद्घाटन किया भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। और इस अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन की जो शुरुआत है ये 1921 में की गई थी और इस वर्ष इस पीठासीन अधिकारी सम्मेलन का शताब्दी वर्ष मनाया गया। और देखिए इस वर्ष के सम्मेलन का जो विषय यानी कि थीम रहा ये रहा विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका का सामंजस्यपूर्ण समन्वय, एक जीवंत लोकतंत्र की कुंजी। और दूसरा प्रश्न कि हाल ही में किसे अमेरिका के विदेश मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में अमेरिका का विदेश मंत्री बनाया गया है एंटोनी ब्लिंकेन को। और आपको बता दूं जो आपके एंटोनी ब्लिंकेन है इन्होंने इस पद पर माइक पोम्पियो का स्थान लिया है। पहले माइक पोम्पियो विदेश मंत्री हुआ करते थे, लेकिन अब इनका नाम दिमाग से डिलीट कर दिए। अब जो है जो आपके अमेरिका के नए विदेश मंत्री का नाम क्या है? एंटोनी ब्लिंकेन। और देखिए इसके अलावा जो आपके जेक सुलिवान हैं इनको अमेरिका का नया राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। तो यहाँ पे दो पॉइंट्स हैं आपके सामने और दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अमेरिका के नए विदेश मंत्री कौन बने हैं? एंटोनी ब्लिंकेन। और अमेरिका के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन बने हैं? जेक सुलिवान। और देखिए यहाँ पे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की बात हो रही है तो देखिए भारत के जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं इनका नाम है अजीत डोभाल। इनका नाम भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, इसको याद रखिएगा। तीसरा प्रश्न है कि अमेरिका के नए वित्त मंत्री कौन बने? तो देखिए अमेरिका के जो नए वित्त मंत्री यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर बने हैं इनका नाम है जेनेट येलेन। यहाँ पे इनकी फोटो भी दिख रही है, ये एक महिला का नाम है। और आपको बता दूं जबकि ये जेनेट येलेन है तो अभी हाल ही में अमेरिका के जो नव निर्वाचित राष्ट्रपति हैं जिनका नाम है जो बाइडेन, तो इन्होंने फेडरल रिजर्व की पूर्व अध्यक्ष जेनेट येलेन को अपना वित्त मंत्री पद जो है इसके लिए चुना है। और अब इनको जो है अमेरिका के सीनेट से मंजूरी मिलनी बाकी है। अगर वहाँ से इनको नियुक्ति मिल जाती है तो ये अमेरिका की वित्त मंत्री बनने वाली पहली महिला बन जाएंगी। देखिए बहुत सारा जो है मतलब बहुत सारे संगठनों ने कहा कि भारत में महिलाओं को कोई अधिकार नहीं है। यार देखो अमेरिका कब आज़ाद हुआ था? कई सौ साल पहले, और अभी तक वहाँ पर कोई भी महिला फाइनेंस मिनिस्टर नहीं बनी है। तो अगर जेनेट येलेन जो है अगर ये फाइनेंस मिनिस्टर बन जाती हैं अमेरिका की, तो ये अमेरिका की पहली वित्त मंत्री होंगी, ठीक है, महिला वित्त मंत्री। तो ये अमेरिका की पहली महिला वित्त मंत्री जब बन जाएंगे तो समझ लीजिए एग्जाम में इनके बारे में ये फैक्ट भी पूछा जाएगा, तो इसको याद रखिएगा। अभी आपको याद रखना है कि अमेरिका की नई वित्त मंत्री अपॉइंट की गई हैं जेनेट येलेन। और चौथा प्रश्न है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय की स्थापना का शताब्दी समारोह मनाया गया? तो देखिए विश्वविद्यालय काफ़ी चर्चा में भी है। इस विश्वविद्यालय का नाम है लखनऊ विश्वविद्यालय। तो लखनऊ में स्थित जो आपका लखनऊ विश्वविद्यालय है इसका भी हाल ही में शताब्दी वर्ष मनाया गया है। देखिए आप बता दूं जो आपका लखनऊ विश्वविद्यालय है इसकी स्थापना के लिए इसके अधिनियम पर 25 नवंबर 1920 को हस्ताक्षर हुए थे और इसका जो पहला सत्र है ये जुलाई 1921 से शुरू हुआ था। इसलिए लखनऊ विश्वविद्यालय प्रशासन जो है ये 25 नवंबर को अपनी स्थापना का तारीख और 1921 को अपना स्थापना का वर्ष मनाता है। और इस साल जितने भी यूपी के एग्जाम हैं उनमें एक दो प्रश्न पूछे जाएंगे। पहला ये कि लखनऊ विश्वविद्यालय का स्थापना कब हुआ था, तो ये हुआ था 25 नवंबर 1921 को, ठीक है, याद रखिएगा 25 नवंबर को लखनऊ विश्वविद्यालय अपनी स्थापना की तारीख मानता है और 1921 को अपनी स्थापना का वर्ष माना मानता है। इसका पहला सत्र जुलाई 1921 में शुरू हुआ था। और एक खास बात और आपको याद रखना है, देखिए जो आपका लखनऊ विश्वविद्यालय है इसी में एक प्रोफेसर थे डॉक्टर बीरबल साहनी। तो लखनऊ विश्वविद्यालय के जस्ट बगल में अगर आप ऐसे हजरतगंज से जाते हैं, पुल क्रॉस करेंगे, यहाँ पे आपको मिल जाएगा आपका ये लखनऊ यूनिवर्सिटी। तो इसी में आपका जो है doctor Birbal Sahni institute of palaeobotany है। तो ये इंस्टीट्यूट भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि doctor Birbal Sahni institute of palaeobotany कहाँ पर स्थित है, तो ये स्थित आपका है कहाँ पे, लखनऊ में स्थित है। तो जो आपका doctor Birbal Sahni institute of palaeobotany है, ये आपका लखनऊ विश्वविद्यालय के जस्ट पास में लखनऊ में स्थित है, इसको भी याद रखिएगा। और पांचवा प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ यानी कि national cooperative union of India का नया अध्यक्ष कौन चुना गया? तो देखिए अभी हाल ही में दिलीप भाई संघानी को चुना गया है national cooperative union of India का यानी कि भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ का नया अध्यक्ष। और जो आपके दिलीप भाई संघानी है वर्तमान में कौन है, ये इफ्को के उपाध्यक्ष हैं, ठीक है। और छठवां प्रश्न कि हाल ही में प्रतिष्ठित स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय ने एसआरएम विश्वविद्यालय के किस सहायक प्राध्यापक को जैव प्रौद्योगिकी में दुनिया के शीर्ष दो प्रतिशत वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं में शामिल किया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपका प्रतिष्ठित स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय है इसने जो है एसआरएम विश्वविद्यालय के इमरान पंचा को अभी हाल ही में जैव प्रौद्योगिकी यानी कि बायोटेक्नोलॉजी में दुनिया के शीर्ष दो प्रतिशत वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं में शामिल किया है। तो ये भारत के लिए काफ़ी गौरव की बात है। देखिए अभी हाल ही में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी रिसर्चर्स द्वारा प्रकाशित PLOS biology में इमरान को शामिल किया गया है और इसमें दुनिया भर के कुल 22 अलग अलग क्षेत्रों के शोधकर्ताओं को शामिल किया गया है, जिसमें इमरान पंचा का नाम भी शामिल है। देखिए जो आपका स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है ये कहाँ पर स्थित है, ये अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित है। ये चीज़ जरूर याद रखिएगा कौन सा विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है।
और सातवां प्रश्न की हाल ही में किसे तमिलनाडु क्रिकेट संघ के क्रिकेट सलाहकार समिति में शामिल किया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में एस सुरेश को और सुधा शाह को, इन दोनों को जो है तमिलनाडु क्रिकेट संघ के क्रिकेट सलाहकार समिति में शामिल किया गया है। देखिए जो आपका तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन है, इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट है रूपा गुरुनाथ और इसके सेक्रेटरी हैं आर एस रामास्वामी और इसका जो हेडक्वार्टर है ये आपका है एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में और इसकी स्थापना 1932 में हुई थी। तो काफ़ी पुराना एसोसिएशन है तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन। आठवां की हाल ही में किस व्यक्ति को इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के स्वतंत्र निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये व्यक्ति हैं देखिए दीन बंधु महापात्र, इनको भी हाल ही में बनाया गया है इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का स्वतंत्र निदेशक। और जो आपका इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस है, देखिए ये एक प्राइवेट बैंकिंग कंपनी है और इसका मुख्यालय आपका गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है और इसकी स्थापना 2005 में हुई थी। याद रखिएगा इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस जो है इसके स्वतंत्र निदेशक बनाए गए हैं दीन बंधु महापात्र। नौवां प्रश्न है कि भारतीय सेना के नए इंजीनियर इन चीफ कौन बने? तो देखिए जो आपका इंडियन आर्मी यानी कि भारतीय सेना है, इसके नए इंजीनियर इन चीफ बनाए गए हैं लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह। यहाँ पे इनकी फोटो आपको दिख रही होगी। और देखिए जो आपके लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह हैं, तो ये जो है भारतीय सेना के इंजीनियर इन चीफ के पद को संभालने से पहले जो है ये सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक के रूप में कार्य कर रहे थे और ये 1 दिसंबर से अपनी नई नियुक्ति के लिए कार्यभार संभालेंगे, यानी कि 1 दिसंबर से जो है इंजीनियर इन चीफ बन जाएंगे भारतीय सेना यानी कि इंडियन आर्मी के। तो देखिए यहाँ पे एक पद खाली हुआ है सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक का और इस पर किसको अपॉइंट किया गया है ये भी मैं आपको अगले प्रश्न में बता देता हूँ। प्रश्न हमारा है कि किस व्यक्ति को सीमा सड़क संगठन के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपका सीमा सड़क संगठन है इसके नए महानिदेशक बनाए गए हैं राजीव चौधरी। देखिए जो आपका सीमा सड़क संगठन यानी कि बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन है, इसके डायरेक्टर जनरल वर्तमान में लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह, मुख्यालय इसका है नई दिल्ली में और इसकी स्थापना 7 मई 1960 को हुई थी। ग्यारहवां प्रश्न की हाल ही में केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थावर चंद गहलोत ने किस स्थान पर ट्रांसजेंडर लोगों के लिए राष्ट्रीय पोर्टल तथा एक गरिमा गृह shelter home for transgender persons का उद्घाटन किया? तो देखिए ये प्लेस आपका रहा गुजरात का बड़ोदरा। अभी हाल ही में गुजरात के बड़ोदरा में भारत के केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थावर चंद गहलोत के द्वारा ट्रांसजेंडर लोगों के लिए एक राष्ट्रीय पोर्टल और एक गरिमा गृह shelter home for transgender persons का उद्घाटन किया गया। देखिए जो आपका ये पोर्टल है जो कि ट्रांसजेंडरों के लिए बनाया गया है, तो ये पोर्टल देश में कहीं से भी एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति को प्रमाण पत्र और पहचान पत्र के लिए डिजिटल रूप से आवेदन करने में सक्षम बनाएगा। और ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए जो आपका ये आश्रय स्थल बनाया गया है गरिमा गृह, इसको लक्ष्मण ट्रस्ट के सहयोग से चलाया जाएगा, जो कि पूरी तरीके से ट्रांसजेंडरों के द्वारा संचालित एक समुदाय आधारित संगठन है। कौन? लक्ष्मण ट्रस्ट। तो इन दोनों के बारे में याद रखिएगा। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs और अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। देखिए जो लोग वीडियो को लाइक करना भूल गए हैं वो पहले वीडियो को तुरंत लाइक कर दें फटाफट, फिर आगे बढ़ते हैं।
देखिए, पहला प्रश्न आपके लिए है कि कैम्ब्रिज डिक्शनरी के द्वारा किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 का नाम दिया गया है? आंसर बताइए, अगर नहीं पता तो कल का वीडियो देख के इसको रिवाइज कर डालिएगा। और दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में बेंगलुरु के बारिंग और लेडी कर्जन मेडिकल कॉलेज और रिसर्च इंस्टीट्यूट का नाम बदलकर किस पूर्व प्रधानमंत्री के नाम पर कर दिया गया है, बताइए। तीसरा कि हाल ही में किस देश ने आर्कटिक में सिरकोन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है, बताइए। चौथा प्रश्न है कि हाल ही में किसके द्वारा India climate change knowledge portal को लॉन्च किया गया, बताइए। और पांचवा कि सितंबर 2020 तिमाही में भारत की जीडीपी में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है, बताइए। तो इसी के साथ आज का Current Affairs समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के Current Affairs. वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.